35 से ज्यादा गांव हैं, 35 से ज्यादा गांव हैं जिनकी जद में ये लोग हैं और ये भेड़िए पूरे इलाके में घूम घूम कर शिकार कर रहे हैं, लोगों को जख्मी कर रहे हैं और तेजी से कोशिश ये हो रही है कि इन्हें पिंजरे में कैद किया जाए। रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
उत्तर प्रदेश में आदमखोरों का terror बढ़ता ही जा रहा है। दिन बीतने के साथ ही मौत का ग्राफ भी ऊपर बढ़ रहा है, जिससे लोगों में डर, बच्चों में खौफ है और आदमखोर भेड़िए अपने शिकार की तलाश में दिन रात खुलेआम घूम रहे हैं। आदमखोर जानवरों का आतंक इतना है कि 35 से ज्यादा गांव के लोग मौत के साए में सांस लेने को मजबूर हैं। आदमखोर जानवरों के हमले में अब तक 10 से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं, जबकि 51 लोग घायल हैं। UP में Bahraich के गांव-गांव में हाहाकार मचा हुआ है, लेकिन ये भेड़िए पिंजरों से दूर इंसानों को अपना निवाला बना रहे हैं।
वन विभाग ने, जैसे हमने पहले बताया, एक स्पेशलाइज्ड रिवाइज्ड प्रोग्राम बनाया है, जिसके तहत नए लोग भी इसमें शामिल किए जा रहे हैं, उनको बाहर से बुलाया जा रहा है।
रविवार रात भी Bahraich में इन भेड़ियों ने 3 अलग अलग गांव में हमला कर 2 बुजुर्ग महिलाओं को घायल कर दिया, जिनका अस्पताल में इलाज जारी है। तो वहीं गुरुदत्त सिंह गांव में अपनी मां के पास सो रही 3 साल की बच्चे को उठा लिया, जिसका शव गांव के बाहर मिला।
आप कहाँ थे उस समय जब भेड़िए ने हमला किया?
हम वहाँ नहीं थे, अकेले सोए थे।
हाँ,
उसके बाद कुछ ये उठे,
तो बची कैसे, कैसे भागा, कैसे हल्ला हुआ?
हल्ला हुआ जब इनका कोनो में के छोड़ाए पन अपन कुछ दिखाए गए हिम्मत, तब छोड़ाए तो भागे हैं, तब चिल्लाए हैं थोड़ा बहुत।
UP के सीतापुर में भी ये भेड़िए गांव वालों की नींद के दुश्मन बन गए हैं। यहां परसेरा शरीकपुर गांव में इन भेड़ियों ने घर में अपने बच्चों के साथ सोई मां पर हमला कर दिया। इतना ही नहीं, मासूमों को भी नोच कर घायल कर दिया, जिससे इस गांव के साथ साथ आसपास के इलाके में भी दहशत का माहौल है। Bureau report, Republic Bharat.
तो आतंक के साए में रह रहे हैं लोग और दिन और रात पहर पूरा जाग जाग कर काट रहे हैं, पहरा देकर काट रहे हैं, क्योंकि सवाल जिंदगी और मौत का है। हमारे सहयोगी राघवेंद्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं सीधे Bahraich से, लगातार वहां से रिपोर्ट कर रहे हैं। राघवेंद्र, आपसे ये समझना चाहेंगे, अभी तक ये खबर थी कि दो भेड़ियों की तलाश की जा रही थी, लेकिन अब ऐसा लग रहा है जब तीन तीन जगहों पर एक साथ हमले हो रहे हैं, कहीं भेड़िए को स्पॉट भी किया जा रहा है, तो संख्या ज्यादा है क्या? पहले इसको लेकर बताइए, क्या जानकारी मिली?
बिल्कुल, देखिए यह इतना आसान सवाल है जिसका उत्तर सभी दे देंगे। आप सोचिए कि एक ही रात में, बीती रात अलग अलग गांवों में एक समय पर, यानी कुछ आगे पीछे करके आघात लगाकर अलग अलग हमला हुआ है, तो दो से ज़्यादा संख्या तो वैसी ही हो जाती है अगर 3 हमला हुआ है। चौथा भेड़िए की अगर बात बताऊं, उसको घेरा गया था, वन विभाग के कर्मियों ने उसको रायपुर के गांव में उसको घेरा गया था, तो इससे लगता है कि इनकी संख्या 4 तो ऐसे ही हो गई। लेकिन जिस तरह से ग्रामीण अलग अलग गांवों में भेड़िए को देखने की बात कहते हैं, ऐसे में कहा जा रहा है कि इनकी संख्या 2 नहीं हो सकती है, कम से कम इनकी संख्या आधा दर्जन से कम नहीं हो सकती, जिस तरह की खबर आ रही। हालांकि वन विभाग कहता है कि ये सीआर हैं या कुछ और कह के उनसे सबूत मांगता है, वीडियो मांगते हैं और ऐसे कह के अपनी बात टाल देते हैं। लेकिन जब हमला हो जाता है तब इनको पता चलता है कि आखिर बात क्या थी। मैं इस वक्त उस गांव में हूं जहां पर एक नन्ही सी मासूम बच्ची की जान चली गई, अपने मां के साथ सोई थी, उसके चारपाई से ही, उसके आंचल से बच्चे को खूंखार भेड़िया लेके चला गया और पता तक नहीं चला। और अभी अभी खबर मिली है कि इसी गाँव में फिर से एक बार भेड़िया आया था, यानी दूसरे मकान में भेड़िया आया था। और आप देखिए वहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन भी लगभग वहां पर चल ही रहा है, काफ़ी लोग वहां इकट्ठा हुए हैं, पुलिस भी आई है, वन विभाग कर्मचारी आए हैं। लेकिन मैं आपको एक बात दिखाना चाहता हूँ, देखिए ये सब जो दृश्य है आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। आप सोचिए ये जो गाँव है, गाँव के जो मासूम हैं, ये छोटे छोटे बच्चे देखिए, ये इनकी ज़िंदगियाँ दांव पर लगी हैं। ये नौनिहाल बच्चे, छोटे बच्चे गाँव में घूम रहे हैं, कब किस पर हमला हो जाए, कब किसकी जान चली जाए, इसकी गारंटी कोई नहीं ले सकता है। क्योंकि इसकी एक ही गारंटी हो सकती है कि जो आदमखोर खूंखार भेड़िए जो आज़ाद घूम रहे हैं उनको चिड़ियाघर में भेजा जाए, उनको पकड़ा जाए।
जी
अब सोचिए किस तरह का डर है। डर लगता है छोटू? डर लगता है? डर नहीं लग रहा है? <laughs> कोई बात नहीं। डर लगता है?
लगता है।
लगता है। स्कूल जाते हो?
जाते हैं।
स्कूल जाते हो तो किसी के साथ जाते हो, कैसे जाते हो?
जी। किसी साथ जाते हैं आदमी के।
साथ जाते हो। क्या डर लगता है घूम रहे गांव में?
हाँ।
हाँ, डर लग रहा है।
हाँ।
देखिए मैं कुछ और लोगों से पूछता हूँ। दादा ये बताइए क्या माहौल है गांव का?
गांव के माहौल स्थिति तो बहुत गड़बड़ है।
बहुत गड़बड़ है।
हाँ, बहुत गड़बड़ है। अगर आप लोग चाहिए हो तो हम लोग बचब नहीं, हम लोग मर जाएंगे।
नहीं नहीं, हम लोग तो आपके साथ हैं, आप लोग कैसे मरेंगे? हम लोग तो रात दिन यहाँ पर खुद पहरा दे रहे हैं। ये बताइए भैया कि खेती वगैरह जाने में क्या डर लगता है अकेले में?
हाँ, डर लगता है, क्यों नहीं लगता है डर? डर लगता है काफ़ी जाने में।
खेती भी नहीं हो पा रही है,
बिल्कुल राघवेंद्र,
कहाँ हो जा रही है, घास फूस भी नहीं आ रहा हरान के लिए।
सोना भी नहीं हो। कितने महीनों? जी जी।
आप जानकारी दे रहे हैं कि वहां बच्चे भी डरे हुए हैं, उन्हें स्कूल जाना होता है, घर पर रहने में भी डर लगता है और ये दहशत की वजह यही है कि आतंक अलग अलग इलाकों में। जरा दर्शकों को हम बता रहे हैं पहले कि कौन कौन से इलाके हैं जहां आदमखोरों का terror लगातार फैला हुआ है। देखिए Bahraich में सबसे ज्यादा, अभी जहां हमारे सहयोगी राघवेंद्र रिपोर्ट भी जहां से कर रहे थे वहां फिर से हमला हुआ है। Lakhimpur खीरी में बाघ का डर बना हुआ है, बाघ को स्पॉट भी किया गया है, आगे आपको तस्वीर भी बाघ की हम दिखाएंगे। लेकिन सीतापुर से भी यही जानकारी मिल रही कि यहां भी वुल्फ पैक घूम रहा है, यानी भेड़ियों का झुंड घूम रहा है जो लोगों को एक तरह से अटैक कर करके मौत के घाट उतार रहा है। तो ये वो तीन अलग अलग जिले हैं, जो इलाके हैं उत्तर प्रदेश के, जहां पर लोग डर में रह रहे हैं अभी, और यही वजह है कि घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। तो अब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भी ये कहा है कि जल्द से जल्द इनको पकड़ा जाए, इन पर हमला जो हो रहा है वो रोका जाए। हमारे सहयोगी राघवेंद्र ने ही लोगों से बात करके समझने की कोशिश की कि उनके दिन रात कैसे बीत रहे हैं, कैसे एक एक पल कट रहा है, क्या हर आहट के साथ डर लगता है। सुनिए जरा।
1.5 घंटे के अंदर अंदर अभी हमने उनको निशान वगैरह वीडियो बना के भी रखे हैं, लेकिन अभी भी कोई प्रशासन अंदर तक नहीं गया है। ओनली वन बाहर से घूम रहे हैं, नहर के उस पार से घूम रहे हैं, बोल रहा है ड्रोन घूम रहा है, हम देख रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे कोई अवेलेबल कुछ है नहीं।
तो भय है
जी, पूरा भय है सर। अभी कल शाम को रात में 3 बजे के समय एक लड़के को खा गया, उसके दोनों हाथ खा गए गरेठी में, गुरदत्तपुर में।
यहाँ जनता में बहुत आक्रोश है, ठीक है, भेड़िए को लेकर। प्रशासन 1.5 घंटे और 2 घंटे बाद यहाँ आया है। कुछ लोगों ने यहाँ से फ़ोन किया था जब गया था यहाँ से, ठीक है, 1.5 घंटे बाद यहाँ प्रशासन आया है। इसके बाद यहाँ ये कह रहे हैं, ये कहकर यहाँ टाल रहे हैं कि अभी ये जाल लगाया जाएगा, ड्रोन से देखा जाएगा। कोई कह रहा है इसमें सियार है, कोई कह रहा है कुछ है।
ड्रोन आया तो ड्रोन के जरिए उसको गन्ने के खेत में लाश पकड़ी गई। तब तक के वन विभाग की बहुत लापरवाही है और हम लोग अब बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम लोग धरना पे आ जाएंगे।
अरे लोग सहमे हुए हैं, प्रशासन को देख रेख करनी चाहिए।
प्रशासन बहुत ढीला है, बस इतना जानिए, प्रशासन बहुत ढीला है, बहुत लेट काम कर रहा है, जान जान के भगाया जा रहा है उसको गोला रख के, बहुत निंदनीय काम है।
हैं?
सुना आपने, लोग अपना डर बयां कर रहे हैं क्योंकि ये डर उनके अंदर तक घर कर गया है कि आखिर वो कब चैन से सो पाएंगे। और आदमखोरों का आतंक सिर्फ Bahraich और सीतापुर से नहीं है, आपको Lakhimpur खीरी की तस्वीर दिखा रहे हैं। ये जो मुस्तैदी से आपको ऑफिशियल्स घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं, forest रेंजर्स दिख रहे हैं, वो इस बाघ के चलते, ये बाघ कैप्चर हुआ है कैमरा में, और इस बाघ का डर इस पूरे इलाके में Lakhimpur खीरी में देखा जा रहा है। और यही वजह है कि इसे भी पकड़ने के लिए कोशिशें तेज हो गई हैं। आप जो तस्वीर देख रहे हैं, दरअसल बाघ की जो लोकेशन मिली है उसके बाद अल सुबह ये लोकेशन मिली, अब इसे ट्रैक करने की कोशिश की जा रही है। पिंजरे के ठीक सामने से, यानी जो जाल बिछाया गया था उसके ठीक सामने से ये बाघ गुजर गया। ऐसे में ये अभी तक पकड़ा नहीं जा सका है और यही वजह है कि यहां पर भी इसे ट्रैक करने की कोशिश हो रही है। क्या ये पकड़ा जाएगा, ये सवाल बना हुआ है।